नमस्कार, मैं डॉक्टर रणजीत कुमार, हिंदी विभाग, होतीलाल रामनाथ महाविद्यालय अमनौर। मैं आप सबके बीच बाबा नागार्जुन की बहुचर्चित लंबी कविता पाषाणी पर संक्षेप में परिचर्चा प्रस्तुत करूंगा। बाबा नागार्जुन जो यात्री के नाम से, ढक्कन के नाम से, मिसिर जी के नाम से, केदार के नाम से लिखा करते थे, इन्हें साहित्य सुधीजन फक्कड़, भुलक्कड़, महाफक्कड़, महाघुमक्कड़, घुमक्कड़ आदि संबोधनों से पुकारते हैं। विद्रोही कवि, जन कवि इत्यादि नामों से भी बुलाते हैं। मूलतः ये मैथिली, संस्कृत, बंगला और विशेषतः हिंदी के कवि के रूप में जाने जाते हैं। उपन्यास, कथा कहानी और कविता इनकी प्रिय विषय रहा है लेखनी का। जहाँ तक पाषाणी शीर्षक कविता का प्रश्न है तो यह कविता देश के आज़ादी के दो महीने पूर्व लिखी गई थी। मौजूदा समय में यह कविता युगधारा में आपको पढ़ने को मिलेगी और इस कविता की सबसे बड़ी खासियत यह है कि यह बरवै छंद में लिखी गई है। हालांकि बरवै छंद में इन्होंने आगे भस्मांकुर भी लिखी है, किंतु यह 220 पंक्ति की बरवै छंद में लिखी एक बहुत ही सुंदर कविता है। रहीम, जिन्हें बरवै छंद का प्रणेता माना जाता है, उन्होंने बरवै नायिका भेद लिखी और आगे महाकवि गोस्वामी तुलसीदास ने बरवै रामायण की रचना की। तो यह छंद काफ़ी चर्चित रहा है और कवियों में विशेष महत्व का रहा है। तो सबसे पहली बात यह है कि इन्होंने बरवै छंद में इस कविता को लिखी है और ये 220 पंक्ति की लंबी कविता है। दूसरी इसकी सबसे बड़ी विशेषता है कि रामायण के कई प्रसंग को लेकर, कई विषयों को लेकर बहुत सारे कवियों ने लेखनी चलाई है। राम की शक्ति पूजा निराला ने, निराला नागार्जुन के प्रिय कवि हैं, इन्हें गुरु मानते हैं।
साकेत में भी राम की चर्चा हुई है मैथिली शरण गुप्त जी के द्वारा। रामायण के बाद रामचरितमानस तो अपने आप में एक बड़ी कृति है ही, लेकिन इन्होंने पाषाणी कविता में जिस स्त्री विमर्श को उठाया है, वो स्त्री विमर्श मानो भारत भूमि के विमर्श की बात कर रहा है। वो दौर जब स्त्री विमर्श की भारत में किसी भी भाषा में चर्चा नहीं थी, उसी समय नागार्जुन ने इस कविता के माध्यम से स्त्री विमर्श को उठाया। छपरा के छः किलोमीटर की दूरी पर रिविलगंज, जो गौतम स्थान के नाम से चर्चित है, और वहीं वो स्थान है पाषाणी अहिल्या, जो गौतम ऋषि के श्राप से अभिशप्त है, और प्रभु राम अपने भ्राता श्री लक्ष्मण के साथ वहाँ से गुजर रहे होते हैं और वहाँ उस मूर्ति को देखकर, वो सुंदर मूर्ति को देखकर वहाँ थोड़ी देर के लिए विश्राम करने के लिए बैठते हैं और देखते हैं कि ये कुटिया काफी उजड़ा उजड़ा सा है। स्त्री के गैर मौजूदगी में घर किस प्रकार से वीरान होता है, इस पूरे परिदृश्य को, इस पूरे मिथकीयता को नागार्जुन ने अपनी कल्पना शक्ति से जो रूप दिया है, आकार दिया है, वो बड़ा ही मनोहारी है। राम देखते हैं भूमिका में मैं थोड़ी सी पंक्ति यहाँ पे रखना चाहूँगा कि राम देखते हैं आँगन से हटकर कुछ थोड़ी दूर एक झोपड़ी थी उत्तर की ओर। वहाँ पहुंचकर देखा अद्भुत दृश्य, वहाँ पहुंचकर देखा अद्भुत दृश्य, भूलुंठित थी नारी प्रतिमा। ओह, भूलुंठित थी नारी प्रतिमा, ओह ग्लानि क्षोभ का वैसा करुण प्रतीक। देख सामने राम रह गए दंग, वहीं धम से बैठ गए तत्काल। लक्ष्मण पूछते हैं साधारण सी इस प्रतिमा में, हे आर्य, क्या है जिससे हुआ आपको खेद?
और तब प्रभु राम उन्हें कहते हैं, लक्ष्मण बैठो, गौर से देखो, क्या तुम्हें यहाँ इस स्त्री के इस मूर्ति में तुम्हें कोई पीड़ा नहीं दिखाई दे रही है, कोई आकर्षण नहीं दिखाई दे रही है? और तब प्रभु राम उन्हें स्पर्श करते हैं और स्पर्श के बाद अहिल्या का उद्गार यहाँ पे सुनिए कि कौन देव तुम मेरे हृदय धार, कौन देव तुम मेरे हृदय धार, असुर क्रूर तो सुर होते हैं धूर्त, असुर क्रूर तो सुर होते हैं धूर्त, क्षणमती होते किन्नर और गंधर्व, दुर्भिज्ञ संशयी हृदय से हीन होता मानव, तुम हो उससे भिन्न, धन्वंतरी का कर पल्लव संस्पर्श, सुनती हूं करता हूं अमरत्व प्रदान, घनश्याम बतलाओ तुम हो कौन, पाषाणी में डाल दिए हैं प्राण। और इस तरह से फिर राम जी स्तब्ध रह जाते हैं। फिर बतलाते हैं, अपना परिचय देते हैं और फिर पूछते हैं कि आप अपना परिचय बतलाइए हे देवी। तब फिर वो अपना परिचय देती हैं कि गौतम दार अहिल्या मेरा नाम, गौतम दार अहिल्या मेरा नाम, यहीं कहीं होंगे मुनि भी हे राम। दिया उन्होंने मुझको यह अभिशाप, पर नर दूषित पुंछचित तेरी देह हो जाए निस्पंद कुलिश पाषाण। और फिर प्रभु राम उनकी बातों को सुनकर कहते हैं कि अब आपकी पीड़ा, ये अंतिम पीड़ा है, ये अंतिम दुख है, ये अंतिम कष्ट है, अब आपके जीवन में कभी कष्ट नहीं आएगा। और मैं भी आपको वचन देता हूँ कि मैं भी किसी नारी के साथ कभी अत्याचार नहीं करूँगा, मैं कभी दूसरी शादी नहीं करूँगा।
रोवे मत देवी, अब न होगा आपको कोई कष्ट। <laughs> रोवे मत देवी, अब न होगा आपको कोई कष्ट। गदगद होकर मुनि पत्नी ने कहा। और तब आह्लादित होकर अहिल्या कहती है, धन्य पाकर तेरे कर कमलों का स्पर्श प्राणवंत हो उठा आज का पाषाण। और फिर कविता के अंत में वो कहती है कि युग युग जियो दयालु, दीन जन बंधु, होगी तुमसे प्रजा यथार्थ सनाथ। और इस तरह से कविता समाप्त होती है। नागार्जुन की रचनाओं में यह कविता एक विशेष स्थान तो रखता ही है। चूँकि छपरा जेल प्रवास में भी इन्होंने उस पूरे भोजपुर इलाके को बहुत ही नज़दीकी से देखा था, परखा था, समझा था। सहजानंद सरस्वती के किसान आंदोलन के दौरान। दूसरी बात, यह भारत भूमि गुलाम थी, अंग्रेज़ों के अधीन थी, तो कहीं ना कहीं यह कविता पाषाणी भारत के उद्धार की भी कहानी है। मैं समझता हूँ कि यह कविता को दूसरे दृष्टिकोण से देखा जाए तो यह धरती, यह भारत माता अहिल्या है। और गांधी के संदर्भ को उस समय मैं रखना चाहूँगा कि गांधी कहीं वो राम तो नहीं जो उद्धार के लिए आए हैं, इस अहिल्या रूपी भारत माता के उद्धार के लिए आए हैं। दूसरे प्रसंग में इसे आप ऐसे भी देख सकते हैं कि सहजानंद सरस्वती और राहुल सांकृत्यायन जो किसान आंदोलन के दौरान, जो जन आंदोलन में उन्होंने जो जुल्म सहे, तो राहुल सांकृत्यायन को आप लक्ष्मण मान ले सकते हैं, सहजानंद सरस्वती को राम मान ले सकते हैं, और वो भी वो बंजर धरती के उद्धार के लिए, अहिल्या रूपी धरती जो पाषाणी हो चुकी थी उसके उद्धार के लिए उन्होंने किसान आंदोलन किया और फिर वो पूरी धरती जो है वो मुक्त होती है, उद्धार उसका होता है। लगभग ये चीज़ें कहीं ना कहीं एक साथ मिलती जुलती है। और नागार्जुन इतिहास पुराण में जितने गोते लगाए हैं कालिदास के प्रति, राम के प्रति, कालिदास सच सच बतलाना, इंदुमती के मृत्यु शोक में तुम रोए या आज रोया था, कालिदास सच सच बतलाना। अगली कड़ी में मैं कालिदास कविता लेकर के आऊँगा तो उस पर विशेष परिचर्चा होगी। फिलहाल मैं ये कहूँगा कि पाषाणी शीर्षक कविता अपने कथ्य एवं तथ्य, विषय वस्तु, शब्द चयन, छंद, रस, अलंकार, ये तमाम प्रकरणों में एक प्रौढ़ कविता के तौर पे देखी जानी चाहिए। हालांकि उस समय नागार्जुन बहुत अधिक उम्र के नहीं थे, अपने यौवन काल से गुजर रहे थे, बावजूद जिस तरह से उनमें स्त्रियों को लेकर के जो एक समझ थी, उनके शोषण, उनके ऊपर हो रहे अत्याचार के प्रति जो उनकी जो एक चेतना थी, वो जन चेतना जो शोषितों के प्रति हमेशा एक लगाव के रूप में रहा, खास करके बौद्ध धर्म से जुड़ने के बाद जो इनमें एक मानवतावादी विचार आया, उन विचारों से ओतप्रोत यह कविता अपने आप में अनूठा है। हिंदी साहित्य का एक अमूल्य धरोहर है। इसी बात के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। नमस्कार।